हम घर की Voting से बाहर भए हैं, आप लोगन की वजह से नहीं बाहर भए। आप लोगन ने बहुत सपोर्ट करो। हमें जितनों भी Bigg Boss से पैसा मिले है तो हम उन गरीब लड़कियन को पढ़ावे को काम करे हैं।
नमस्ते, मैं पल्लवी हूं और आप Bharat Ek Nai Soch देख रहे हैं। शिवानी कुमारी नाम तो सुना ही होगा, पिछले वीडियो की शुरुआत भी ऐसे ही की थी। इस वीडियो में फिर से शिवानी कुमारी के बारे में बात कर रही हूँ। शिवानी कुमारी Bigg Boss से निकल चुकी हैं। अब आप बोलेंगे कि इसमें नया क्या है, ये तो हमें पहले से पता है, बहुत पुरानी खबर लेकर क्यों आई हो। ये बात बिल्कुल सही है कि शिवानी कुमारी Bigg Boss से निकल चुकी हैं, ये खबर पुरानी है, लेकिन ये खबर आपको नहीं होगी पता चल रही होगी कि शिवानी कुमारी को भी ये लगता है कि अगर जो व्यूअर्स थे, जो जनता थी, जो उनके फॉलोअर थे, उन लोगों के Voting को लेकर अगर आ, माना जाता, Bigg Boss अगर उसको मानता तो शिवानी कुमारी अभी घर के अंदर होती। शिवानी कुमारी घर से बाहर निकली हैं तो उसकी वजह हमारी और आपकी Voting नहीं है, यानी कि वो लोग जो लगातार शिवानी कुमारी को वोट कर रहे थे, वो चाहते थे कि शिवानी कुमारी Bigg Boss का किताब जीत कर ही वापस आए, Bigg Boss का विनर ही बनकर वापस आए, लेकिन जो Voting गिनी गई है वो हमारे और आपकी Voting देने को नहीं गिनकर जो अंदर जो खेल रहे प्रतिभागी हैं, जो खेल रहे लोग हैं, उनकी Voting से शिवानी कुमारी को बाहर किया गया। यही बात शिवानी कुमारी ने भी कही अपने एक वीडियो में। इसके बाद शिवानी कुमारी ने एक और बहुत चीज़, एक बहुत बड़ी चीज़ जो है वो शिवानी कुमारी ने कही है, वो क्या है? शिवानी कुमारी ने कहा कि आ, मैं Bigg Boss से जितना भी पैसा जीतती हूँ मैं वो सारा पैसा अपने गांव में लड़कियों को पढ़ाने पर लगा दूंगी। इसका कारण शिवानी कुमारी जो है वो ये बताती हैं कि आ, मैं पढ़ नहीं पाई थी, लेकिन मैं नहीं चाहती कि और जो बच्चियां हैं वो ना पढ़ें। जैसे मैं पिछले वीडियो में आपको बता ही रही थी कि शिवानी कुमारी एक ऐसी लड़की हैं जो वहाँ पहुँची हैं, जो गांव से आई हैं, गांव का कल्चर दिखाती हैं, गांव के गांव के बीच ही पली बड़ी हैं, तो बड़ी कॉमन सी बात है कि उनके अंदर गांव झलकता है। शिवानी कुमारी जहां गई हैं वहां पर गांव का कोई नहीं था, सब शहरों के एक प्रिविलेज बच्चे थे, या ये कह दें प्रिविलेज जो लोग हैं वो लोग वहां पहुंचे थे, जिसकी वजह से शिवानी कुमारी का हरदम मजाक बनता था, उनके बोलने के तरीके को लेकर, उनके बैठने को तरीके को लेकर, हर चीज़ का मजाक शिवानी कुमारी का बनता था। और यही बात शिवानी कुमारी ने अपने वीडियो में कही। शिवानी ये कह रही थी कि क्योंकि मैं नहीं पढ़ी लिखी हूँ, मैं पढ़ी तो हूँ, मैं उतना तो पढ़ी हूँ, लेकिन क्योंकि वो लोग जिनके साथ मैं खेल रही थी, जो मेरे साथ मेरे कुलीग्स थे, या ये कह दिए कि मेरे साथ मेरे गेम पार्टनर थे, वो सारे लोग जो है वो शहरों से आए हुए हैं, अच्छे महंगे गवर्नमेंट स्कूल से पढ़कर आए थे, इसीलिए वो लोग जो अंग्रेजी बोला करते थे वो मुझे समझ नहीं आती थी, जिसका मेरा मजाक बनाया जाता था। और मैं नहीं चाहती कि मेरे गांव के बच्चों को, लड़कियों को इस तरीके की कोई परेशानी हो, इसीलिए Bigg Boss से मुझे जितना भी पैसा मिलता है वो सब जो है वो मैं अपने गाँव में लड़कियों को पढ़ाने पर लगा दूंगी, ताकि मेरे गाँव की अगर कोई लड़की Bigg Boss जैसे किसी प्लेटफॉर्म पर जाती है या किसी बड़े ऐसे मंच पर जाती है तो उसे इस बात का झेप ना हो कि वो एक कॉन्वेंट स्कूल से पढ़कर नहीं आई है, उसे अंग्रेजी का इतना अच्छा ज्ञान नहीं है, इसलिए उसे नीचा ना देखना पड़े, ये बात शिवानी कुमारी ने कही।
पूरे बिग बॉस के घर में हमें ही एक ऐसी लड़की हते जो गांव से हते, बाद बाकी सब शहर से हते, अच्छे पढ़े लिखे हते, इंग्लिश मीडियम के पढ़े लिखे हते। हम भी पढ़े लिखे हैं लेकिन हम सरकारी स्कूल के पढ़े लिखे, जो इंग्लिश के शब्द थे वो नहीं हम समझ पाते, तो लोग बेइज्जती करते मेरी। हमें जितनों भी बिग बॉस से पैसा मिले है तो हम उन गरीब लड़कियन को पढ़ावे को काम करे हैं।
कितनी बेहतर और कितनी खूबसूरत बात थी। यही वो चीज़ है जो शिवानी कुमारी को सबसे अलग बनाती है। मतलब हर इंसान जो अपने आप में कमज़ोर होता है, किसी चीज़ को लेकर जिसके अंदर कमी होती है, जैसे कोई सांवला होता है तो उसको हर बार इस चीज़ का अंदर से वो लगता है कि अरे मैं सांवली हूँ तो मेरा सब बड़ा मजाक बनाएंगे, और इस चीज़ के लिए बच-, बच्चे और अमूमन हम में से बहुत सारे लोग डिप्रेशन में भी जाते हैं। पर शिवानी कुमारी की यही खासियत है कि वो अपनी कमजोरी को हर बार अपनी ताकत बनाकर खेलती है और यही शिवानी कुमारी को विनर बनाता है। बिग बॉस जैसे गेम को अगर शिवानी कुमारी जो है वो नहीं जीत पाई या उनको जीत का खिताब नहीं मिला तो मुझे नहीं लगता कि कोई फ़र्क पड़ा होगा उन्हें भी या उनके व्यूवर्स को भी। ये बात शिवानी कुमारी ने कही कि कोई बात नहीं, मैं बिग बॉस नहीं जीती तो क्या मैं आपके, आपके दिल में जगह बना चुकी हूँ, आपके लिए विजेता बन चुकी हूँ। ये बात मेरे लिए बहुत बड़ी बात है और मुझे लगता है यही शिवानी कुमारी की खासियत है। शिवानी कुमारी ने कहा कि आ, मैं इसलिए नहीं पढ़ पाई थी क्योंकि मेरे ऊपर मेरे पिता का साया नहीं था, मेरा कोई बड़ा भाई नहीं था, चार बहनों में एक मैं ही हूँ जो मैंने जितना पढ़ा है उतना पढ़ा है, बाकी और लोग जो है और बहनें जो हैं वो पढ़ तक नहीं पाई हैं। तो मैं नहीं चाहती कि अगर मेरे गांव का कोई बच्चा किसी बड़े प्लेटफॉर्म पर जाए तो उसको इस बात का झेप महसूस हो कि वो पढ़ा लिखा नहीं है। यही है खासियत। मतलब वो उनको ये लगता है कि उनकी अंग्रेजी थोड़ी कमज़ोर है या वो उस तरीके से किसी महंगे या फिर प्रिविलेज लोगों के बीच में कंफर्टेबल नहीं महसूस करती हैं, तो जो मैं झेल रही हूँ वो मेरा गांव वाला ना झेले, ये बात शिवानी कुमारी को खास बनाती है। मतलब आप सोचिए कि ये कितनी बड़ी बात है कि अपनी कमजोरी को एक्सेप्ट करके उसके लिए कितना बेहतर डिसीजन शिवानी कुमारी ने लिया है। शिवानी कुमारी अगर इंग्लिश नहीं बोल पाती हैं या प्रिविलेज लोगों की तरह टिकट टिकट अंग्रेजी उन्हें नहीं समझ में आती है, तो इसमें मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत गुरेज की बात है, क्योंकि शिवानी कुमारी की खासियत ही यही है कि वो गांव के बीच से निकली एक ऐसी लड़की है जो गांव के देसी चीज़ों को दिखाकर पॉपुलर हुई है। उसको अंग्रेजी नहीं आती तो मुझे नहीं लगता कि ये कोई बहुत बड़ी बात है। देश में बहुत सारे लोग हैं जिनको अंग्रेजी नहीं आती है, और अगर आती भी हो तो इसमें कोई घमंड करने वाली बात भी नहीं है, क्योंकि ये तो अपने देश की भाषा है नहीं। तो देश प्रेम करने वाले लोग आ, को भी ये लगता होगा कि ठीक है अंग्रेजी नहीं आती तो नहीं आती भाई, ये तो वैसे भी विदेशी भाषा है, इससे क्या ही लेना देना है हमें। हमारी अपनी संस्कृति जो है, हमारा अपना कल्चर जो है वो दिखाकर शिवानी कुमारी पॉपुलर हुई हैं। तो यही बात शिवानी कह भी रही थी कि आ, मेरे को लेकर मुझे कई बार ऐसा लगता था कि लोग जो है वो मेरा मजाक बना रहे हैं, मुझे अंग्रेजी नहीं समझ में आती थी तो इस, इस चीज़ का मुझे लगता है कि मजाक बना रहे थे। तो मैं नहीं चाहती कि मेरे गांव का कोई बच्चा या कोई लड़की जब ऐसा उसको कोई बड़ा मंच मिले तो उसको इस बात का झेप हो, इसलिए बिग बॉस से जितना भी पैसा मुझे मिलेगा वो सब मैं अपने गांव में बच्चों को पढ़ाने के लिए निकाल दूंगी। ये होता है असली हीरो। उसमें से कोई बन जाएगा, कोई विजेता विजेता, किसी को मन मिल जाएगी कोई किताब विताब, मुझे नहीं लगता कि उससे गांव में या एक बड़े मास को कोई अंतर पड़ने वाला है, या जो शिवानी कुमारी को देखता है उसको कोई अंतर पड़ने वाला है। शिवानी कुमारी को देखने वाले लोग उसके अल्हड़पने, उसके देसी अंदाज की वजह से उसको जानते हैं। और मुझे लगता है कि ये बहुत बेहतर ऑप्शन उन्होंने चुना है, बहुत बेहतर डिसीजन उन्होंने लिया है। अगर मेरा ये वीडियो उन तक पहुंच रहा है तो भाई आपने दिल जीत लिया, एक बात कहना तो है। शिवानी को ये आइडिया किसने दिया या शिवानी के दिमाग से ये आइडिया आया है, जो भी है बहुत बेहतर, बहुत उम्दा इंतज़ाम उन्होंने अपनी इस कमी से लड़ने के लिए हासिल किया है। मतलब सोचिए कि अगर उसके अंदर कोई कमी है तो वो उसको एक्सेप्ट कर रही है और आगे उस चीज़ को लेकर किसी को प्रॉब्लम ना हो उसके लिए वो स्टेप उठा रही है। ऐसे लोग होते हैं आ, महान, इसको कह सकते हैं महान। तो वीडियो की शुरुआत में आपने देखा कि शिवानी कुमारी कैसे कह रही थी कि मैं जो है आप लोगों के Voting की वजह से बाहर नहीं निकली हूँ, जो गेम के जो गेम के अंदर और लोगों ने जिस तरीके से Voting दी थी मैं उनके वजह से बाहर निकली हूँ। बाकी मैं जितना भी खेली हूँ बेहतर खेली हूँ। मेरे लिए इतना भी बड़ा बड़ी बात थी कि बिग बॉस जैसे प्लेटफॉर्म पर मैं पैंतीस दिन तक रही, मुझे उतने दिन तक खेलने का मौका मिला और उतने दिन तक मैं खेल पाई हूँ उसकी वजह आप हैं, यानी कि वो लोग जो लगातार शिवानी कुमारी को वोट देकर बार बार वो टर्मिनेट हो रही थी, बार बार उन, उनको निकाला जा रहा था और बार बार हमारी Voting की वजह से शिवानी कुमारी बच जा रही थी। तो यही बात शिवानी कुमारी ने कही कि कोई बात नहीं, गेम जीते नहीं जीते, लेकिन आपका दिल जीत लिए, ये बड़ी बात है।
मेरे लिए मेरी ऑडियंस भगवान के समान है। अगर ये ना होती तो पहले वीक में ही हम नॉमिनेट हो गए थे, तुम निकल आते। आप लोगों को इतना प्यार, इतना प्यार कि हर बार हम नॉमिनेट होते और आप लोग हमें बचाते। हम घर की Voting से बाहर भए हैं, आप लोगों की वजह से नहीं बाहर भए। आप लोगों ने बहुत सपोर्ट करो, शायद आप लोगों की Voting काउंट करी जाती तो आज हम घर के अंदर होते, लेकिन वो घर में जो लोग हैं उनकी Voting काउंट करी गई थी। कोई बात नहीं, इतना भी सफर मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। पैंतीस दिन रहे हैं।
तो शिवानी कुमारी एक बहुत बेहतरीन लड़की हैं। मैंने इससे पहले वाली जो वीडियो बनाई थी उसमें मैंने आपको बताया था कि आ, कुछ प्रिविलेज लोग इस बात को नहीं समझ पा रहे हैं कि शिवानी कुमारी ने कौन सा स्ट्रगल झेला है, कौन सी मेहनत झेली है, किस तरीके की प्रताड़ना, किस तरीके का टॉर्चर झेलकर वो आज एक नाम बना पाई हैं, एक स्टार बन पाई हैं। तो जो लोग नहीं समझ पाते हैं वो हमेशा शिवानी कुमारी का जो है वो मजाक बनाते हैं। अभी भी मैंने सोशल मीडिया पर देखा कुछ चंद लोग हैं जो शिवानी कुमारी को अजीब तरीके का ट्रोल कर रहे हैं। मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा उसमें क्या सेंस बनता है भाई। मतलब क्यों ही आप उसको बुरा भला बोल रहे हैं? वो आपके घर में आकर चोरी डाका तो करके गई नहीं, गई नहीं है। उसका वही अंदाज है, उसका वही तरीका है, उसका वही अल्हड़पना ही लोगों को पसंद आता है, तो क्यों बैठ कर ट्रोल कर रहे हो? अगर बहुत बुरा लग रहा है तो अपने लाइफ में कुछ बेहतर करो ना, कुछ अच्छा करके दिखाओ। जैसे शिवानी कुमारी ने कहा कि वो अब जो भी बिग बॉस से पैसा मिलेगा वो अपने गांव में बच्चों को पढ़ाने में लगाएंगे। ऐसा कुछ बेहतर करके दिखाओ ना, समाज में कुछ बेहतर दे के तो दिखाओ। सोशल मीडिया पर आकर टिकट टिकट कर कर लोगों को कोसना बहुत आसान है। और बहुत सारे लोग जो वेस्टर्न कल्चर को फॉलो करते हैं, जो वेस्टर्न कल्चर को अपने विकसित होने का सर्टिफिकेट मानते हैं, उनको ये बताना है कि भाई ये जो देश है वो भारत है और यहाँ की संस्कृति जो है वो हिंदुस्तानी है। तो अगर किसी को इंग्लिश नहीं आती है, वो इंग्लिश नहीं समझ पाता, उसको छोटे कपड़े में कंफर्टेबल नहीं होता, या वो वो उस प्रिविलेज लोगों के बीच में कंफर्टेबल नहीं होती है, तो इसमें उसका मजाक बनाने से बेहतर है कि आप उस चीज़ को समझने की कोशिश करिए। ये हमारा हिंदुस्तान है जो तमाम विभिन्नताओं को समेट कर आगे बढ़ता है। ये जो हिंदुस्तान है इसमें अलग अलग संस्कृति, अलग अलग धर्म, अलग अलग मजहब के लोग आपस में एक साथ रहते हैं, खूबसूरत गुलदस्ता बनाते हैं। इस बात को एक्सेप्ट करिए कि गाँव में सत्तर प्रतिशत से अधिक लोग आज भी भारत में सत्तर प्रतिशत से अधिक लोग गांव में ही रहते हैं। तो अगर भारत खूबसूरत है तो वो गांव की वजह से है। भारत में अगर भारत को जाना भी जाता है तो गांव के वजह से ही जाना जाता है। लोग भारत को जानते भी हैं कि ये गांव का गांव का एक बेजोड़ मिसाल है, वो है भारत। तो मुझे लगता है कि शिवानी कुमारी अपने आप में एक बेहतर इंसान है। बाकी शिवानी कुमारी के बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। और इंसान है, हो सकता है कुछ गलती हुई होगी, हर इंसान से गलती हो जाती है, भगवान तो है नहीं। तो मैं ये मानती हूँ कि शिवानी कुमारी से भी कोई गलतियाँ हुई होंगी, लेकिन लेकिन अपने आप में वो इंसान बहुत बेहतर है। वो एक लड़की जो समाज में सब बेड़ियों को तोड़कर आगे निकल रही है। जैसे कि एक वीडियो भी है, मैंने आपको पिछले वीडियो में दिखाया था कि खुद के उसके गांव के लोग लगातार उसका विरोध कर रहे हैं, जाति के, वो दलित समाज से आती है इसलिए। तो मतलब एक तो लड़की है, दूसरा गांव से आती है, तीसरा दलित समाज से आती है, उसके अलावा आर्थिक स्थिति उतनी बेहतर नहीं है। इन सबको, इन सब कमजोरियों को पीछे छोड़कर इतना बड़ा नाम बनाने वाली एकमात्र लड़की शिवानी कुमारी हैं ब्लॉगिंग की दुनिया में। बाकी आप क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में बताइएगा। नमस्ते, मैं पल्लवी हूँ, आप Bharat Ek Nai Soch देख रहे हैं।